नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि UPPCL का एग्ज़ाम को लेकर जो है बहुत से बच्चे जो है घबराए हुए हैं और बात की जाए तो इसको, इसका जो एग्ज़ाम है बहुत से बच्चों के बीच में कन्फ्यूजन है। तो आज हम लोग जो है एग्ज़ाम को ना देखते हुए एक motivational Video पे बात करेंगे, जो आपको थंबनेल में ही मालूम चल गया होगा कि मैं किस पे बात करने वाला हूँ, किन पे बात करने वाला हूँ, किन के लिए बात करने वाला हूँ। तो फ्रेंड अगर आपने UPPCL TG2 में फॉर्म फिलअप किया है टेक्नीशियन में, तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको मालूम चल जाएगा कि आपका जो कंपटीशन रहने वाला है वो कैसे रहने वाला है और किन से रहने वाला है, सारा कुछ आपको मालूम चल जाएगा। मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड, अगर आप लोग जो है LP technician, DRDO, UPRNL, UPPCL इन सभी की तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग के लिए हमारे यहाँ जो है बैच, अ, स्टार्ट है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। स्क्रीन पर नंबर दिया गया है। और एलपी के जो भी बच्चे हैं, असिस्टेंट लोको पायलट टेक्नीशियन, उनकी जो बैच है फ्रेंड वो 25 से 25 नवंबर से स्टार्ट होगी, तो वो लोग चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड जो भी बच्चे UPPCL, UPRNL, DRDO हैं वो सभी ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग सोच रहे होंगे, जो ITI के स्टूडेंट है वो सोच रहे होंगे कि हमारा जो Comptition Hain सिर्फ हमको 891 पे Comptition करना है और सिर्फ सिर्फ ITI के बच्चे होंगे, तो ये आपकी भूल होगी फ्रेंड। मैं आपसे बताना चाहूँगा इसमें ऐसे ऐसे बच्चे बैठे हुए हैं, ऐसे बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं जो जेई में जो है डीवी तक करा लिए थे, किसी कारणवश जो है छठे हुए हैं, मतलब उनका नंबर कम था इस वजह से। तो फ्रेंड आप सोच सकते हैं कि आपका जो Comptition Hain वो ITI के बच्चों से Comptition नहीं है, ITI के बच्चों से नहीं है, आपके जो B.Tech वाले बच्चे हैं उन्होंने भी ITI किया हुआ है, इलेक्ट्रीशियन से, डिप्लोमा से जो भी बच्चे हैं उन सभी बच्चों ने, बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो हाई लेवल से तैयारी करने के बाद भी जो है वो छोटे लेवल में बैठे हुए हैं। जैसा कि फ्रेंड आप जानते हैं एएलपी में भी ऐसा सिस्टम चलता है कि उसमें भी डिप्लोमा, B.Tech वो सभी बच्चे एलिजिबल होते हैं। सेम वही कंडीशन इसमें भी है फ्रेंड। तो आपको इसमें ये टारगेट मान के चलना है कि आपको जो बुक पढ़नी है वो डिप्लोमा लेवल पे पढ़नी है और जो क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड वो निम्मी पैटर्न और डिप्लोमा लेवल पे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जब तक आप जो है हाई लेवल से पढ़ाई नहीं करेंगे, ITI के लेवल से आप परीक्षा क्रैक नहीं कर पाएंगे, इतना आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो आप सभी से मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग का जो Comptition Hain वो हाई है, ज़्यादा है। वैसे भी एक लाख करीब तीस से चालीस हज़ार बच्चे इसमें हैं। तो आपको समझना है फ्रेंड कि इसमें जो Comptition Hain वो B.Tech डिप्लोमा वाले बच्चों से है, तो आप लोग को उसी अकॉर्डिंग पढ़ाई करना है। बाकी आप लोग निम्मी पैटर्न्स अगर आप पढ़ते हैं तो वो लैंग्वेज जो है बहुत ही मतलब कठिन होता है, वो सब बच्चे नहीं समझ पाएंगे B.Tech और डिप्लोमा वाले लैंग्वेज में। वो क्या होता है, वो इंग्लिश लैंग्वेज ही समझेंगे, तो आप लोग अच्छे से स्कोर कर पाएंगे। I hope कि मेरी बात आप लोग समझ गए होंगे। और फ्रेंड ये वीडियो जो है, मेरा वीडियो बनाने का मतलब यही है motivational Video, मतलब आप लोग को मालूम चलना चाहिए कि आपका जो Comptition Hain वो डिप्लोमा वाले बच्चे भी इसमें बैठेंगे और B.Tech वाले बच्चे भी इसमें रहेंगे, IT वाले बच्चे भी रहेंगे, तीनों बच्चे इसमें बैठ कर Comptition करेंगे। तो आपको उस माइंड से सोचना है कि एग्जाम कैसे निकले, ठीक है। तो मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, अभी भी आप लोग के पास टाइम है। जो भी बच्चे UPPCL, UPRML की जो भी तैयारी में लगे हुए हैं, डीआरडीओ की या टेक्निकल की, तो मैं उन सभी से कहना चाहूँगा अगर आप लोग बैच ज्वाइन करना चाहते हो तो कर सकते हैं। आप लोग के सामने स्क्रीन पर नंबर दिया गया है। बाकी फ्रेंड चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब करें और शेयर नहीं किए तो जरूर शेयर करें। So thanks for watching and bye bye.